हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार अपना shivcoachingclasses 2.0 पर स्वागत है। और आज का टॉपिक है कैथोड किरणों के गुण के बारे में और कैथोड किरणों की खोज, साथ में इलेक्ट्रॉन की खोज। इस पर हम यहाँ पर आपको समझाने वाले हैं। तो क्लास इलेवेंथ चैप्टर second का टॉपिक है और क्लास इलेवेंथ के जो प्रीवियस वीडियो हैं वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो जा कर के वहाँ पर आप पूरा पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन की खोज का श्रेय है या कैथोड किरणों के अध्ययन का श्रेय है सर्वप्रथम किसको जाता है, तो विलियम क्रुक्स को जाता है। इन्होंने सन अठारह सौ उन्यासी में, ठीक है, कब? अठारह सौ उन्यासी में एक विद्युत की सुचालकता का अध्ययन किया और उससे संबंधित फिर उन्होंने एक निष्कर्ष निकाला। जब उन्होंने विद्युत की सुचालकता का अध्ययन कर रहे थे तभी उन्होंने इस कैथोड किरणों की खोज कर डाली। वो कैसे? तो अपने वो सुचालकता का अध्ययन करते समय उन्होंने एक विसर्जन नली का प्रयोग किया। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है एक विसर्जन नली, ठीक है, यहाँ पर कांच की एक विसर्जन नली है जिसमें उन्होंने दो इलेक्ट्रोड लगाया, एक कैथोड और एक एनोड। साथ में पार्श्व भाग पे प्यारे भाइयों निर्वात पंप जोड़ दिया और दोनों इलेक्ट्रोडों के किसी भी उच्च वोल्टता स्रोत से जोड़ दिया गया, यानी उच्च वोल्टता स्रोत यानी किसी बैटरी से भी जोड़ सकते हैं। ठीक है ना, इतना क्लियर है। उन्होंने क्या किया, एक विसर्जन नली ली, विसर्जन नली पर दो इलेक्ट्रोड लगाया, एक कैथोड और एक एनोड, और जिसको कि एक उच्च वोल्टेज के स्रोत से जोड़ दिया, साथ में इसके पार्श्व भाग में निर्वात पंप जोड़ा गया। अब क्या किया गया कि पहले तो उन्होंने देखिए प्रैक्टिकल करते समय क्या होता है प्यारे भाइयों कि बिना दाब कम किए उन्होंने धारा प्रवाहित कर दी, उच्च वोल्टेज आरोपित की। तो जब कम दाब था, सॉरी अधिक दाब था और दाब में कोई परिवर्तन नहीं किया और सीधा उन्होंने क्या कर दिया, वोल्टेज आरोपित कर दी। तो जब पहले वोल्टेज आरोपित किया तो देखा कि किसी प्रकार के अंदर कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, किसी भी प्रकार की किरणें नहीं निकल रही हैं। लेकिन उन्होंने सोचा कि एक कंडीशन और हो सकता है। वो कौन सा कंडीशन, अंदर का दाब यदि कम कर दें, अंदर का दाब यदि कम कर दें तब तो कुछ ना कुछ कंडीशन होगा। तो फिर उन्होंने क्या किया कि निर्वात पंप की सहायता से अंदर की पूर्ण रूप से जो गैसें हैं उससे बाहर निकाल दिया और जिससे अंदर का दाब अत्यंत कम कर दिया, बहुत ही कम, 0.0 mm, 0.0 mm अत्यंत दाब कम किया। और फिर उन्होंने 10,000 वोल्ट का वोल्टेज लगाया, उच्च वोल्टेज जिसे कहते हैं। तब उन्होंने पाया कि कुछ किरणें, कुछ किरणें कहां से निकलती हैं, कैथोड से निकल करके कहां जा रही हैं, एनोड की ओर जा रही हैं, जिसे ही कैथोड किरणें कहा गया। ठीक है ना, इतना क्लियर हो गया, जो कि एक चमकदार है और साथ में यदि पर्दे पर देखा जाए तो ये प्रतिदीप्त भी उत्पन्न कर देती हैं।
तो आपको कैसे लिखना है अब आपको समझा रहा हूँ। शॉर्टकट में लिखना है तो शॉर्टकट में भी लिख सकते हैं, थोड़ा, थोड़ा सा लॉन्ग कट में लिखना है तो लॉन्ग कट पे भी लिख सकते हैं। जैसे सन अठारह में विलियम क्रुक्स ने एक विसर्जन नली ली जिसमें दो इलेक्ट्रोड लगा करके इसे सील कर दिया, यानी बंद कर दिया। साथ में इसके पार्श्व भाग पर एक निर्वात पंप जोड़ा और इसे उच्च वोल्टेज के स्रोत से जोड़ दिया। सबसे पहले उन्होंने अंदर के दाब में कोई परिवर्तन ना कर इसमें उच्च वोल्टेज का यहाँ पर विभवांतर लगाया तो देखा कि अंदर कोई परिवर्तन नहीं हुई, हुई किसी भी प्रकार की किरणें नहीं निकल रही है। लेकिन उन्होंने निर्वात पंप की सहायता से अंदर का दाब और कम कर दिया, निर्वात पंप की सहायता से अंदर का दाब और कम कर दिया और फिर उच्च वोल्टेज लगाया, लगभग 10,000 वोल्ट लगाया। तब उन्होंने देखा कि कुछ किरणें कैथोड से निकल करके एनोड की ओर जा रही हैं, जिसे कैथोड किरणें कहा गया। क्लियर? इतना ही लिखना है आपको। थोड़ा सा लग रहा होगा प्यारे भाइयों लेंदी है, लेकिन कुछ नहीं है। सन अठारह में विलियम क्रुक्स ने, किसने? विलियम क्रुक्स ने एक लंबी कांच की विसर्जन नली ली, एक लंबी कांच की विसर्जन नली ली उन्होंने। इसके बाद उनमें दो इलेक्ट्रोड लगा दिया, साथ में पार्श्व भाग पे निर्वात पंप जोड़ दिया और इसे प्यारे भाइयों इसे एक उच्च बैटरी यहाँ पर या उच्च वोल्टेज स्रोत से जोड़ दिया गया। पहले उन्होंने क्या किया कि अंदर के दाब में परिवर्तन किए बिना उच्च वोल्टेज लगाया तो देखा कि किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं हो रहा है। लेकिन जब उन्होंने अंदर का दाब अत्यंत कम कर दिया, निर्वात पंप की सहायता से अंदर का दाब अत्यंत कम कर दिया और दाब कम करने के बाद उन्होंने देखा कि कुछ किरणें कैथोड से निकल रही हैं और कहाँ जा रही हैं, एनोड की ओर जा रही हैं, जिन किरणों को कैथोड किरणें ही कहा गया। और यदि एनोड के बाद यदि मान लीजिए जेड एन एस का पर्दा आ, लगा दिया जाए, स्क्रीन लगा दिया जाए, तो उन्होंने कहा कुछ न कुछ चमक चमकदार बिंदु भी पाए जाते हैं जो कि प्यारे भाइयों एक प्रकार से प्रतिदीप्त का संकेत देते हैं। ठीक है ना, इतना क्लियर हो गया। और इससे भी कम लिखना है तो मैं पूरा डीपली लिख रखा है यहाँ पे, आप लोग देख सकते हैं प्यारे भाइयों कि इलेक्ट्रॉन की खोज या कैथोड किरणों की खोज हुई है। तो जे जे थॉम्सन एवं विलियम क्रुक्स ने एक विसर्जन नली में धातु की दो प्लेटें लगाकर उसे उच्च वोल्टेज की बैटरी से जोड़ा तथा निर्वात पंप से नली के दाब को 0.0 mm दाब प्राप्त किया और विद्युत धारा प्रवाहित करने पर कुछ आदर्श किरणें कैथोड पर उत्पन्न होकर एनोड की ओर अग्रसर हो रही हैं। इन किरणों को ही कैथोड किरणें कहा गया। ठीक है ना, यह भाषा थोड़ा सा आपको कठिन भी लग सकता है। ठीक है, जो मैं भाषा समझा रहा हूं उस भाषा आप सिंपल तरीके से समझें। ये आपको दिख रहा है, बिल्कुल निर्वात पंप दिख रहा है, ये निर्वात पंप है, ये विसर्जन नली है। तो सन अठारह में किसने, विलियम क्रुक्स ने एक कांच की विसर्जन नली दो इलेक्ट्रोड लगा करके उन्होंने सील कर दिया, साथ में एक निर्वात पंप पार्श्व भाग पे जोड़ दिया। दोनों इलेक्ट्रोडों को एक बैटरी के उच्च मतलब वोल्टेज स्रोत या बैटरी से जोड़ दिया जाता है। सबसे पहले उन्होंने अंदर के दाब में कोई परिवर्तन नहीं किया और धारा प्रवाहित की, और धारा प्रवाहित करने के बाद देखा कि अंदर कोई भी या किसी भी प्रकार के परिवर्तन नहीं हो रही है। लेकिन पुनः जब निर्वात पंप की सहायता से अंदर का दाब और अत्यंत कम कर दिया 0.0 mm, तब उन्होंने देखा कि उच्च वोल्टेज लगाने से कुछ किरणें कैथोड से निकल करके, यानी कैथोड पर उत्पन्न हो रही हैं और कैथोड से निकल करके कहाँ जा रही हैं, एनोड की ओर जा रही हैं, जो कि ZNS पर चमकदार बिंदु भी उत्पन्न कर देती हैं। अर्थात इन किरणों को ही कैथोड किरणें कहा गया। ओके, कंप्लीट समझ गए ना इतना प्यारे भाइयों। अब कैथोड किरणों के गुण के बारे में बात करते हैं। तो इस सरल रेखा में गति करते हैं, सीधे सिंपल तरीके सरल रेखा में गति करती हैं। ये ऋण से निकलते हैं इसलिए किस प्रकृति के होंगे, ऋणात्मक प्रकृति के होंगे। चुंबकीय क्षेत्र में प्रभावित होते हैं और ये साथ में एक्स किरणें उत्पन्न करते हैं, ठीक है, और उसमें प्रभाव भी उत्पन्न करते हैं। तो आपको पांच तैयार कर लेना है, ठीक है। और बहुत सारे हैं, ऐसा नहीं है कि एक ही है। जैसे मैं आपको बताऊं, पहला नंबर इस सरल रेखा में गमन करती हैं, बिल्कुल हाँ सीधी रेखा में गमन करते हैं, ठीक है। ये ऋणात्मक प्रकृति की होती हैं क्योंकि कैथोड से ही निकलती हैं तो ऋणात्मक प्रकृति के तो होंगे ही। चुंबकीय क्षेत्र में प्रभावित होते हैं, कहने का मतलब प्यारे भाइयों, चुंबकीय क्षेत्र से गुजारा जाए तो इस पर कौन सा आवेश ऋण है, तो प्रभावित तो होगा ही भाई, तो चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित होते हैं। एक्स किरणें उत्पन्न करती हैं, कौन सी किरणें, एक्स किरणें उत्पन्न करती हैं। ये किरणें ऊष्मीय प्रभाव उत्पन्न करती हैं, मतलब इनमें ऊष्मीय प्रभाव उत्पन्न करने की क्षमता होती है। इतना ही नहीं, और लिखना है तो ये गैसों को आयनित कर देते हैं, गैसों को आयनित कर देते हैं, फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करते हैं। लिख लीजिए और, और लिख लीजिए, गैसों को आयनित करते हैं, फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करते हैं, ठीक है ना, चीजें क्लियर है। दो और लिख लीजिए, गैसों को आयनित कर देते हैं और क्या कर देते हैं प्यारे भाइयों, फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करते हैं। इतना हो गया, सात हो गया ना। एक और लिखना चाहते हो तो लिख सकते हैं, कैथोड किरणें छोटे छोटे द्रव्य कणों से मिलकर बने होते हैं। कैथोड किरणें किससे मिलकर बने होती हैं, छोटे छोटे द्रव्य कणों से मिलकर बने होते हैं। ओके, तो कंप्लीट हुआ ना आज आपका कंप्लीट। इलेवेंथ क्लास के बच्चे, यदि क्वेश्चन आ जाए कि इलेक्ट्रॉन की खोज पर टिप्पणी लिखो या कैथोड किरणों की खोज पर टिप्पणी, तो आपको इतना ही लिखना है जितना मैंने आपको समझाया। उम्मीद करता हूं कि आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।